आज के इस वीडियो में हम समझेंगे बीएड का मामला जो सुप्रीम कोर्ट चला गया है, जो बिहार सरकार लेकर के गई है, इसमें बीएड क्या पीआरटी में शामिल हो सकता है? अगर हो सकता है तो क्या पॉइंट्स हैं, और अगर नहीं हो सकता है तो किन वजहों से नहीं हो सकता है। सरकार की एक यहाँ पर बहुत बड़ी गलती है। गलती ये है कि जब मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन था और आपने जब नोटिफिकेशन दिया था तो उसमें आपको साफ-साफ जिस तरीके से केबीएस ने लिखा था कि ये जो भर्ती आपकी रहेगी सुप्रीम कोर्ट के अधीन रहेगी, उसी तरीके से आपको भी यहाँ पर लिखना चाहिए था। लेकिन चूंकि इन्होंने लिखा नहीं और बड़ी चुपके तरीके से काम यहाँ पर किया गया, क्लेरिफिकेशन रिट को बताते हुए पटना हाई कोर्ट में एक जो है रिट दायर की जाती है, जिसका जो ऑर्डर है वो 22 सितंबर की डेट में जारी कर दिया गया है। हमने पिछले वीडियो में बता दिया है। यहाँ पर सरकार क्या होती है, हार जाती है, जो कि बीएड को शामिल करवाने के लिए यहाँ पर पीआरटी में गई थी। और सरकार का साफ-साफ यहाँ पर कहना है कि मुझे एक बार मौका दे दिया जाए, यानी एक बार बीएड अभ्यर्थियों को इसमें सम्मिलित कर लिया जाए, आगे आपकी जो भी भर्ती आएगी पीआरटी की उसमें हम बीएड को सम्मिलित यहाँ पर नहीं करेंगे। और सरकार को पहले से पता है, क्योंकि एक सौ सैंतीस ऑफ 2022 जो भगवान कृष्ण वाली याचिका चल रही थी उसमें साफ-साफ बाउंड किया गया था कि पीआरटी में जो बीएड को सम्मिलित यहां पर ना किया जाए। फिर भी सरकार ने यहां पर इग्नोर किया, नोटिफिकेशन में कहीं पर जिक्र नहीं किया। लिहाजा क्या था कि बीएड वालों को जो है सरकार यहां पर बचाना चाहती थी, उनको यहां पर मौका देना चाहती थी। अब इसके पीछे वजहें क्या है कि आप सभी को पता है कि 2024 में लोकसभा चुनाव, 2025 में यहाँ पर होने वाला विधानसभा चुनाव, वोट बैंक सबको पसंद है और वोट बैंक यहाँ पर सब चाहते हैं, और इसी में ये भर्ती जो है अब सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर जा चुकी है। फिलहाल कितना समय लगेगा इस पीआरटी की भर्ती को क्लियर होने में, अब जो है कोई यहाँ पर नहीं जानता है। फिलहाल देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें आज के समाचार पत्र के माध्यम से भी देखिए साफ-साफ जानकारी आ चुकी है। 1 से 5वीं के शिक्षक नियुक्त में बीएड अभ्यर्थियों के लिए सुप्रीम कोर्ट सरकार यहाँ पर जा चुकी है। सुप्रीम कोर्ट में सरकार यहाँ पर पैरवी करने पहुंच चुकी है कि हमें जो है एक मौका यहाँ पर दिया जाए। देखिए साफ-साफ लिखा गया है, बीएड डिग्री मामले पर सुप्रीम कोर्ट पहुंची बिहार सरकार, इस बार के शिक्षक भर्ती में मौका देने का अनुरोध यहां पर किया गया है। अगर आप आगामी होने वाली बिहार में सिक्स टू एट शिक्षक भर्ती की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे आप एसएसटी टीचर की, चाहे आप साइंस एंड मैथ्स टीचर की, चाहे आप हिंदी लैंग्वेज टीचर की, तो आप नोट्स ऑनलाइन बाई कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, हमारे नोट्स का DEMO दिया गया, देख लीजिए और फिर आप उसको वन डबल नाइन में परचेज कर लीजिए। कोई दिक्कत होती है तो आप मुझे चौरानवे पचपन अट्ठाईस सत्ताईस तिरानवे ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप एस सी आर टी लिख करके भेजिएगा तो आपको कक्षा एक से दस तक के सभी एस टी एस टी का नोट जो होगा वो दे दिया जाएगा। इसके अलावा अगर आप बॉयज़ हैं, गर्ल्स हैं और आप बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं तो आप जो है अपने अपने ग्रुप्स को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। WhatsApp Group बना दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में लिंक जो है WhatsApp Group का दे दिया गया है।
यहाँ पर देखिए लिखा गया इस बार शिक्षक भर्ती में मौका देने का अनुरोध, सुप्रीम कोर्ट ने प्राथमिक के लिए माना है अयोग्य, छिहत्तर हजार आवेदक बीएड डिग्री धारक हैं, तीन लाख छिहत्तर हजार। इसलिए उच्चतम न्यायालय से आग्रह किया गया है कि इस नियुक्ति में बीएड डिग्री धारियों को मौका देने की अनुमति प्रदान करें, आगे की बहाली में इन्हें प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति में योग्य नहीं माना जाएगा। अब बड़ा सवाल एक यहाँ पर उठ रहा है कि अगर बीएड वालों को यहाँ पर जो है मौका दिया जाए तो क्या राइट टू एजुकेशन का वायलेंस होगा या नहीं होगा। और इसके अलावा जो बीटीसी के जो छात्र हैं जिनके हक में फैसला आ चुका है 11 अगस्त 2023 की डेट में, अब वो सरकार से खफा होंगे या नहीं होंगे। तो एक पक्ष को आप संतुष्ट कर रहे हैं, दूसरा पक्ष आपसे यहाँ पर खफा हो रहा है। खैर सुप्रीम कोर्ट सरकार इस वजह से गई है ताकि यहाँ पर क्लियर कट जानकारी उसको मिल जाए, और गई तो बीएड को बचाने के लिए है, लेकिन वो चाहती है कि सरकार ही आ, सुप्रीम कोर्ट ही यहाँ पर क्लियर कट शब्दों में मेंशन कर दें और उसके बाद हम इस भर्ती को यहाँ पर कंप्लीट करें। सरकार नहीं चाहती है कि अपने तरफ से हम बीएड को यहाँ पर हटा दें और फिर हमारा वोट बैंक यहाँ पर कमज़ोर हो जाए। तो ये सभी पॉइंट यहाँ पर हैं। खैर जब सरकार यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुकी है इस भर्ती को बचाने के लिए, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर पॉइंट्स नहीं है, जो कि 11 अगस्त 2023 वाला जो फैसला आया हुआ है वो सभी राज्यों पर लागू होता है, भले कोई पार्टी राज्य रही हो या नहीं रही हो। और यहाँ पर बिहार में आप सभी को पता है कि भगवान कृष्ण वाली जो याचिका है वो पहले से चल रही है, जो कि इसी से संबंधित है, बीएड से संबंधित है। तो ऑलरेडी इसमें एक तरीके से पार्टी तो राज्य सरकार नहीं बनी थी, लेकिन भगवान कृष्ण की याचिका के हिसाब से इसमें कह दिया गया था कि ये फैसला जो है बिहार में भी लागू होगा, जो भर्तियां आपकी चल रही हैं। तो अब देखिए क्या कुछ हो सकता है, अभी चीज़ें बहुत ज़्यादा स्पष्ट नहीं है, लेकिन बीएड वाले जो है पीआरटी के लिए एलिजिबल हो जाएं, ये बहुत कम चांस यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं। फिलहाल जो भी अपडेट आएगी आपको बताई जाएगी। सरकार पूरी तरीके से साथ में है कि बीएड को सुप्रीम कोर्ट से बचा लिया जाए और फिर यहाँ पर पीआरटी में उनकी जो है ज्वाइनिंग करवा दी जाए। जो भी अपडेट होगी वीडियो के माध्यम से बताई जाएगी। आप सभी लोग अच्छे तरीके से तैयारी करते रहिएगा। फिलहाल ये भर्ती में तो देरी अब होगी, इसमें कोई दो दो राय नहीं है, जो कि सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई हो जाएगी, फाइनल ऑर्डर आ जाएगा, उसके बाद ही इस भर्ती पर जो है काम यहाँ पर शुरू होगा। फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank watching this video.